असलाव अलेकुम आप सब कई से अलहम्दुला मैं भी बहुत अच्छी हूँ आपके लिए एक हेल्थी रेसिपी ले क्या ही हूँ डाइफ फ्रूट पाउडर बहुत हेल्थी रेसिपी है रात में एक चम्मच दूद में डाल कर पी सकते प्रोटिन फुल कैल्शम फुल रेसि क्यादी बना रही हूँ कि ऊट्स है यह प्लेन ऊट्स यह सारे चीज़ों को ले लेना कि पूट हेल्थी रेसिपी है जरूरी रेसिपी से ट्राय करके होममेट ड्राइफूट ड्राइफूट पॉडर बनाएए देखे मैं बादम को ड्राय रोस्ट कर ले रही हूं अच्छ रोट और पिष्टे धिम्यांच पर अच्छा बन लूँगी ड्राइबेटिस वालाओं को जो जिसको हड़ों में कमज़री रहती कैल्चल की कमी रहती वह लोग जरूर यह रसिपी से होममड ड्राइफूट पॉडर बनाएए रात में सोते खुद एक चमच दूद में डाल कर पी के सोईए इंशालला इंशालला कैल्चम की कमी सब दूर हो जाएगी देखे वह अख्रोट और पिष्टे अच्छा बुने गए अब उट्स भुन रहे हैं इसमें उट्स भी अच्छा बुने गए अब इसमें मखाने मखाने दाल के भी इसको धीम्यांच पर अच्छे से भुन लोंगी है हमारा घर में पूरी फैमली लेती है यह डाइफूट पॉडर रात में सोते खुद एक चम्मच दूद में इसलिए में ज्याद कॉंटिटी में बनाई आप भी अपने पूरी फैमली के लिए बनाईए देखे सारे चीजों को अच्छा ड्रायरोस्ट कर अच्छे से फुन देमाई अब मैं इसको ग्राइड करके दिखाऊंगे आपको कि देखे में ग्राइड करते हूं ज्याद बारीक नहीं ग्राइड करना दरदरा ग्राइड करना देखें ऐसा दरदरा ग्राइड करना अब उट्स दालरी में उट्स दालगे भी दरदरा ग्राइड कर लोंगी पादरम अखोड पिष्टे ग्राइड कर ली दरदरा अब उट्स दालगे पे अच्छा ग्राइड कर लोंगी उट्स पे अच्छा ग्राइड हो गया अब मखाने दरा ग्राइंड करने है, इस में शुगर भी दाल सकते हैं मगर मैं शुगर नहीं नहीं दाल रहे हैं है, healthy powder बना रहे हूं, डेवटीस वाले, नौर्मल हर कोई ले सकते हैं, बच्चे बड़े सब ले सकते हैं, रात में एक चमस्च दूत में दाल के पी लेता हैं, इंशालला इंशालला कैल्चिम की कमी आईरन, विटामिन, सरी चीज़ में रहती डाइफरूट में सरी कमी दूर हो जाएगी देखे अच्छे से दरदरा ग्राइन कर लीम है इसको देखे इसकी फाइनल लुक इसको हटों में कमज़र रहती है जोइंट्स में पेन रहता है कैल्चिम की कमी से वो लोग इसे बना कर जरूर जरूर ट्राइ कीजिए सोद्र खुद एक ग्लास दूद में दाल कर एक चमच पौडर मिक्स करके पील के सोई सोईए देखे हमाई एक स्टिल का डबा इसमें अच्छा सा फुल करके मैं इसमें रख ली एक साल तक वन यह तक इसको कुछ भी नहीं होगा अच्छा स्टोर करके रख सकते हैं आप एक साल तक इसको रख के यूस कर सकते क्योंकि वे तो पन ड्राइरूस्ट करते हैं इसलिए ये खराब नहीं होता अल्ला हाफीस